शहर में corona मरीजों की संख्या दिनों दिन बढ़ती ही जा रही है। मरीजों को अस्पताल में इलाज के लिए बेड भी उपलब्ध नहीं है। इसके मद्देनजर किंग्सवे अस्पताल द्वारा शहर के रामदासपेठ परिसर स्थित सेंटर पॉइंट होटल में कोविड सेंटर शुरू किया जा रहा है। corona की स्थिति शहर में इतनी भयावह हो गई है कि शहर के अस्पतालों में corona मरीज को बेड उपलब्ध नहीं हो पा रही है। जिस तेजी से corona संक्रमण शहर में फैल रहा है, शहर के सभी निजी सरकारी अस्पतालों में मरीजों को बेड नहीं मिल रहे हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए किंग्सवे अस्पताल द्वारा सेंटर पॉइंट अस्पताल में कोविड केयर सेंटर शुरू किया जा रहा है, जहां पहले 50 बेड के साथ ये कोविड केयर सेंटर कल से मरीजों के सुविधा में शुरू होगा। ऐसी जानकारी किंग्सवे अस्पताल के डॉक्टर राजीव खंडेलवाल इनके द्वारा दी गई है। हमारी संवाददाता क्षितिजा देशमुख ने डॉक्टर राजीव खंडेलवाल से खास बातचीत की है। आइए डालते एक नजर क्या कहा है डॉक्टर खंडेलवाल इन्होंने।
शहर में corona की परिस्थिति इतनी गंभीर हो गई है कि मरीज़ों को है जो हॉस्पिटल में बेड नहीं मिल रहे हैं और इसी के देखते इसी को देखते हुए जो है किंग्सवे अस्पताल द्वारा जो है एक कोविडालय जो है कोविड सेंटर जिसे हम बोल सकते हैं ये सेंटर पॉइंट होटल में शुरू करने जा रहे हैं किंग्सवे अस्पताल द्वारा। तो हमारे साथ किंग्सवे अस्पताल के डॉक्टर राजीव खंडेलवाल है, उनसे हम जानेंगे कि सेंटर पॉइंट अस्पताल में जो है सेंटर कोविड का शुरू किया जाने वाला है, तो क्या मतलब कितने बेड्स यहाँ अवेलेबल रहेंगे पेशेंट के लिए, क्या पूरी जानकारी है?
देखिए, जैसा कि आप सबको मालूम है कि अभी कोविड की जो सिचुएशन है, रोगियों की जो सिचुएशन है, नंबर हैं, वो इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि nagpur में चाहे सरकारी हो चाहे गैर सरकारी, जितने भी अस्पताल हैं वो पूरे फुल हैं और मरीज़ बेड पाने के लिए बहुत परेशान हो रहे हैं। ये चीज़ों को देखते हुए nagpur municipal corporation, collector and commissioner office, इन्होंने इनके मार्गदर्शन में, इनके इनिशिएटिव से किंग्सवे hospital has decided to take a big step of taking Hotel Center Point and converting that into the COVID care center. इसमें होटल सेंटर पॉइंट वालों का बहुत बड़ा साथ है और ये कोविड केयर सेंटर जो है शहर के बीचों बीच में उपलब्ध किया जा रहा है। इस कोविड केयर सेंटर के अंदर लगभग ज़्यादा से ज़्यादा अगर हम जाते हैं तो 200 बेड की सुविधा है। हम पहले फेज़ में 50 बेड से चालू कर रहे हैं, फिर जैसे जैसे रिक्वायरमेंट रहती है उस हिसाब से हम बढ़ाते जाने वाले हैं। ये होटल को हॉस्पिटल के रूप में कन्वर्ट करने में हमने पिछले 4-5 दिन में किंग्सवे हॉस्पिटल के मैनेजमेंट ने पूरा जोर, जिसको बोलते हैं एड़ी चोटी का जोर लगा के इसको कन्वर्ट कर दिया है।
यह स्थान जो है ये कोविड केयर सेंटर है। इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर माइल्ड से मॉडरेट डिग्री के पेशेंट ही ट्रीट होने वाले हैं। यहाँ पर जो मरीज जिनका oxygen level room, room air में चौरानवे डिग्री, चौरानवे के ऊपर रहता है या चौरानवे के नीचे चले जाता है, मान लीजिए नब्बे बयानवे, उस टाइप के पेशेंट यहाँ पर नहीं रहने वाले हैं। वो पेशेंट किंग्स अस्पताल में जाएंगे। और जो एच आर सी टी कराते हैं आप लोग, वो एच आर सी टी का स्कोर अगर आठ तक है, जिसको हम माइल्ड कैटेगरी मानते हैं, वो पेशेंट यहाँ पर एडमिट करे जाएंगे।
किस तरह की सुविधा जो है यहाँ जो एडमिट होने वाले पेशेंट रहेंगे उनको देने दिए जाने वाली है? मतलब वेंटिलेटर वाले हैं वो तो किंग्सवे अस्पताल, जैसे कि अभी आपने बताया कि जो नब्बे से ऊपर है, नीचे है, उन्हें किंग्सवे में रखा जाने वाला है हॉस्पिटल में, तो यहाँ कौन से वाले पेशेंट रखे जाने वाले हैं?
आ, जैसा मैंने आपको अभी बताया कि हम लोग यहाँ पर माइल्ड से मॉडरेट कैटेगरी के पेशेंट रखेंगे। ऐसे पेशेंट जिनकी रूम एयर के, रूम एयर में या हम ऑक्सीजन का दो से चार लीटर का उपयोग करके हम उनका ऑक्सीजन लेवल मेंटेन कर सकते हैं, वो टाइप के पेशेंट। ऐसे पेशेंट जिनका, आ, जिनको रेमडेसिविर की ज़रूरत है, ऑक्सीजन लेवल ये इस पद्धति से मेंटेन्ड है, वो पेशेंट को हम यहाँ रख सकते हैं। इसमें हम बहुत बड़ा साथ सरकार के तरफ से चाह रहे हैं, जो हमको ऑक्सीजन और रेमडेसिविर का सप्लाई सतत करते रहें, ताकि हम मरीजों की सेवा हमारे, हमारे बेस्ट पॉसिबल वे में हम कर पाएंगे। ऐसे ही हमारी अपेक्षा बनी हुई है और वही चीज़ों को देखते हुए हम चाहते हैं कि ये कैटेगरी के पेशेंट जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी मात्रा है, और जो बड़े अस्पताल, जो किंग्सवे अस्पताल के अंदर ऐसे पेशेंट जिनको स्टेप डाउन की सर्विसेज की ज़रूरत है, जिनका सीवियर डिग्री ट्रीट हो गया है और उनके कुछ माइल्ड और मॉडरेट सिम्टम हैं, वैसे पेशेंट को हम स्टेप डाउन करके यहाँ भी ला सकते हैं, ताकि वहाँ पर सीवियर डिग्री के पेशेंट के लिए जगह उपलब्ध हो सके।
बिल्कुल, जिस तरह की अभी जो है ये कोविडालय है, कोविड सेंटर जिसे कहा जाएगा जा रहा है, वो कब से शुरू होने वाला है, कब से यहाँ जो है मरीज़ मतलब आ सकते हैं, क्या बताना चाहोगे?
आ, ये सुविधा जो है ये कल से चालू हो जाने वाली है और जैसा मैंने आपको बताया कि हम लोग इसको फेज़ मैनर में करने जा रहे हैं। हमने हमारी तैयारी, हालांकि अभी हम लोग करीब करीब सौ से डेढ़ सौ तक के पेशेंट की हमने पूरी तैयारी कर ली है और हम पचास पचास के सुविधा में हम उसमें ये सुविधा को चालू करने जा रहे हैं।
धन्यवाद। किंग्सवे अस्पताल द्वारा जो है बहुत ही अच्छी पहल की जा रही है। जो सेंटर पॉइंट होटल है वहाँ पे कोविड सेंटर बनाया जा रहा है ताकि मरीजों को जो है अच्छी सुविधा और उपचार जो है इलाज मिल सके। इसलिए कैमरा पर्सन माइकल रामपुरे के साथ मैं Kshitija Deshmukh, BCN news Nagpur.